यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता, अर्थात जहाँ नारियों का सम्मान होता है, जहाँ नारियों की पूजा होती है, वहाँ देवता निवास करते हैं। आप लोगों ने हमारे जो वेद हैं, पुराण हैं, उसका ये वाक्य जरूर सुना होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि भाई नारी को बिठा के उसकी पूजा की जाए, अर्थात जिस घर के अंदर नारी का सम्मान किया जाता है, इसलिए तो बोलते हैं यत्र नार्यस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता, यानी जिस घर के अंदर नारी का सम्मान किया जाता है उस घर के अंदर बरकत आती है, उस घर के अंदर देवता निवास करते हैं। देवता का मतलब है कि यहाँ पे उस घर के अंदर खुशी का माहौल होता है, उस घर के अंदर किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होती, उस घर के अंदर सभी मिलजुल कर रहते हैं। इसीलिए ये वाक्य एक बहुत महत्वपूर्ण वाक्य है, वेदों का वाक्य है, इसीलिए हमारे ऋषि मुनि ये बोलते थे। यहाँ अगर हम बात करें तो जो नारी सम्मान की बात आती है, नारी को हमारे भारतीय संस्कृति के अंदर बहुत बड़ा दर्जा दिया जाता था। आज भी अगर घर के अंदर अगर हम देखें, जिस घर के अंदर नारी का सम्मान किया जाता है उस घर के अंदर हर प्रकार की लगभग खुशी होती है। जिस घर के अंदर अगर यज्ञ होता है तो यज्ञ के अंदर भी नारी के साथ में जो उसका पति होता है वो यज्ञ पे बैठता है, यानी जो महिला है उसको समान दर्जा देना। लेकिन जैसे जैसे भारतीय संस्कृति के अंदर बाहरी जो आक्रमण थे वो आक्रमणकर्ता भारत के अंदर आए, उन्होंने सबसे पहले देखा कि जो भारतीय की भारत की जो रीढ़ है, भारत की जो खुशहाली का राज है, वो है भारत की संस्कृति। इसलिए भारतीय संस्कृति को तोड़ने का काम किया गया और अब फिर धीरे धीरे परिवर्तन आया और परिवर्तन आने पर ऐसी स्थिति हो गई कि जो नारी है उसका घर से बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया। नारियों के साथ में भेदभाव किया जाने लगा। जो बच्ची होती थी पे अगर गर्भ के अंदर है तो उसको गर्भ के अंदर ही अबॉर्शन करा के उसको ख़त्म कर दिया जाने लगा। एक ऐसी स्थिति आ गई कि नारियों की स्थिति बहुत दयनीय स्थिति हो गई। तो फिर धीरे धीरे जो हमारा आज मॉडर्न टाइम आया, आज आधुनिक आया समय आया, तो आधुनिक समय आने से अब दोबारा से नारियों को सम्मान दिया जाने लगा। आज नारी हर फील्ड के अंदर, हर एक क्षेत्र के अंदर पुरुषों के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर चल रही है। तो आज हम यही टॉपिक करने वाले हैं बीएड फर्स्ट ईयर के अंदर paper second contemporary Indian education, और फर्स्ट ये जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये क्वेश्चन है Women Empowerment. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक रहने वाला है Women Empowerment. Women Empowerment अर्थात जो वो जो महिलाएं हैं उनका सशक्तिकरण कैसे हो, महिलाओं को पुरुषों के साथ में कैसे लेकर जाया जाए, तो आज हम इस विषय के अंदर ये करने वाले हैं। जैसे people of India use to say People of India use to say this country as Bharat Mata. अगर हम देखें हमारा जो देश है, इस देश को हम क्या बोलते हैं, भारत माता। जहां भी आपने देखा होगा जगह जगह पे जब हम कोई भी नारा भी लगाते हैं तो वहां पे बात आती है भारत माता की जय, यानी हम अपने देश को भारत माता के नाम से पुकारते हैं। However never realise the true meaning of it. Bharat को भारत माता तो हम बोलते हैं, लेकिन इसका जो एग्जैक्ट मीनिंग है वो हम समझ नहीं पाए। Bharat Mata means a mother of every Indian, यानी जो भारत माता है, अगर भारत देश को हम भारत माता के नाम से संबोधित करते हैं तो उसका अर्थ है कि Bharat Mata means mother of every Indian whom we have to say save and respect, यानी जिसका हमें, जिसको सेव करना है और साथ में जिसको रिस्पेक्ट देनी है, संरक्षित करना और उसकी रिस्पेक्ट करना, उसकी इज्जत करना। Woman population is around 50%, यानी of the total population of the world. संसार की जितनी आबादी है लगभग उसमें जो 50% है वो वुमेन है। तो वुमेन का मतलब यहाँ जो महिलाएं हैं उनकी आधी आबादी है और उसको हम नकार नहीं सकते। कोई भी देश अगर आगे प्र-, प्रगति की ओर बढ़ रहा है, अगर आगे प्रगति की ओर बढ़ना चाहता है, तो उसको जो इसकी आधी पॉपुलेशन है किसी भी देश की वो वुमेन है, और वुमेन को नजरअंदाज करके कभी भी देश आगे नहीं बढ़ सकता। But they are not treated as equal to man. Bharat देश की जो आबादी, आधी आबादी महिलाएं, संसार के अंदर आधी आबादी महिलाएं, लेकिन उनको फिर भी not treated as equal to man, आदमियों के समान दर्जा नहीं दिया जाता, उनके समान उनके साथ व्यवहार नहीं किया जाता, फिर चाहे वो कोई भी प्लेस हो। Reflecting into the Vedas and Puranas, अगर हम अपने वेद और पुराण की बात करें तो ऑफ इंडियन कल्चर, भारतीय संस्कृति के अंदर women is being worshipped such as Lakshmi माँ गॉडेस ऑफ वेल्थ, सरस्वती माँ फॉर विजडम एंड दुर्गा माँ फॉर पावर। अगर हम भारतीय संस्कृति की बात करें तो महिलाओं को हम क्या करते हैं, यहाँ पे पूजा जाता है, मीन्स उसका सम्मान किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो अगर लक्ष्मी माँ है, गॉडेस ऑफ वेल्थ, यानी जो धन की लक्ष्मी है उसको हम मानते हैं धन लक-, लक्ष्मी माँ, माँ कहकर पुकारते हैं। और अगर विद्या की देवी की बात आए तो सरस्वती माँ कहकर पुकारते हैं, अगर पावर की बात आए तो दुर्गा माँ कहकर पुकारते हैं। तो भारतीय संस्कृति के अंदर तो महिलाओं को बहुत ज्यादा सम्मान दिया जाता था।
उसके बाद वुमेन एम्पावर, अगर मीनिंग की बात करें भाई, जो मीनिंग क्या है Women Empowerment का, महिला सशक्तिकरण का अर्थ क्या है, तो women empowerment implies the ability in women to take decision with regard to this life and work, giving equal rights to them in all sphere of like personal, social, economic, political, legal and so on. यानी यहाँ ये क्या कह रहा है भाई, women empowerment implies the ability in women, जो महिलाएँ हैं उसके अंदर ऐसी एबिलिटी पैदा करना, उसके अंदर जगाना, टू टेक डिसीजन, वो डिसीजन ले सके with regard to this life, अपने जीवन के बारे में वो डिसीजन ले सके। लेकिन दुर्भाग्य की बात देखिए, अगर एक बच्ची घर के अंदर जन्म लेती है तो सबसे पहले वो अपने पिता के लालन पालन में रहती है, मतलब उसके माता पिता के साथ में रहती है और उसका जो लालन पालन है वो माता पिता करते हैं। या यानी क्या है कि यहाँ जो पिता है वो उसको संरक्षित करता है, उसका पालन पोषण करता है। फिर वो जब बड़ी हो जाती है और उसकी शादी कर दी जाती है, दूसरे घर में भेज दिया जाता है, तब भी वो महिला या वो लड़की दूसरे के अधीन रह जाती है, आरक्षित रह जाती है। तो यहाँ ये कहता है भाई उसको रिगार्ड टू दिस वर्क, मतलब अगर वो कोई काम करे, एंड गिविंग इक्वल राइट्स, और उसको समान अधिकार देना, जो पुरुषों को अधिकार मिलते हैं वो अधिकार सेम उसको महिला को भी देना, चाहे वो किसी भी फील्ड के अंदर हो, उसको व्यक्तिगत तौर पे हो, सोशल सामाजिक तौर पे हो, इकोनॉमिक आर्थिक तौर पे हो, political legal and so on. अगर यहाँ एक छोटा सा आपको बताऊं, अगर एक व्यक्ति कहीं पे काम करता है तो उसके अगेंस्ट उसको वहां पे पे मिलती है, लेकिन जब एक महिला एक घर के अंदर पूरा घर का काम संभालती है तो क्या उसको कुछ दिया जाता है, क्या उसको कुछ मिल पाता है? सवेरे से शाम तक अगर वो घर के सभी काम कर रही है तो वहां भी तो अगर हम मान लो एक हाउसमेट रखते हैं, कोई नौकरानी रखते हैं, उसको भी तो देते हैं, लेकिन वो महिला तो आपके घर का सदस्य है, लेकिन उसके काम को हम नजरअंदाज कर देते हैं। भाई ये तो महिलाओं का ही काम है, हमारी दादी ने किया, हमारी मम्मी ने किया, आगे मान लो जो घर में लेडी है वो कर रही है। ये गलत है, ये सोच गलत है। ए वुमन, अगर आप आज की बात करें, we are living in the age of women empowerment when women are working shoulder shoulder, यानी आज कंधे से कंधा मिलाकर आदमी के साथ में वुमेन काम कर रही है। A women also manages to balance between their commitment to their profession as their home, यानी अगर महिला आज कंधे से कंधा मिलाकर पुरुष के साथ में काम कर रही है और वो घर पे भी अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन कर रही है, और साथ में अगर वो वुमेन, वो महिला, they are playing multiple roles at home as a mother, daughter, sister and wife and at working place as professional with remarkable simplicity and compatibility. यानी यहाँ ये क्या कहता है भाई, महिला है घर पे तो अपना पूरा जिम्मेवारी के साथ काम कर रही है, लेकिन उसके साथ साथ वो महिला आपका अगर किसी फील्ड के अंदर काम करती है, चाहे वो टीचिंग की है या किसी मल्टीनेशनल कंपनी में है या कहीं पे भी है, तो वहाँ पर भी पूरा हंड्रेड परसेंट वो मेहनत करके काम कर रही है। तो यानी आप ये देख सकते हैं बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हैं जिन्होंने देश के लिए कुछ किया है, जो अपने समाज के लिए, अपने देश के लिए कुछ करके चले गए। यानी आप ये नहीं आख सकते भाई सारा का सारा जो काम है आज पुरुष करता है, महिलाएँ भी बहुत आगे जा चुकी हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आ जाता है women are now claiming the socio political socio political rights. यानी आज जो वुमेन है वो भी समाज के अंदर अपने जो राइट्स हैं उनके लिए लड़ रही है। राइट टू वर्क, मुझे भी काम करना है। राइट टू वर्क, उसको भी काम करने का अधिकार है। राइट टू एजुकेशन, उसको भी शिक्षा का अधिकार है। अगर हम यहाँ पे बात करें, आज बहुत सारे घर आपको ऐसे देखने को मिलेंगे हमारे भारतीय समाज के अंदर कि जो लड़कियाँ हैं वो पढ़ाई के लिए आगे कम भेजी जाती हैं और जो लड़के हैं उनके लिए ज़्यादा प्रयास किया जाता है, जबकि जो लड़की है उसको भी वही अधिकार पढ़ने का है जो किसी एक लड़के को है। राइट टू डिसाइड, उसको भी डिसाइड करने का अधिकार है, उसको भी किस दिशा में जाना है, कौन सा सब्जेक्ट या कौन सी स्ट्रीम या कुछ कि, किस फील्ड के अंदर जाना है, उसको भी डिसाइड करने का अधिकार है। Parliament of India to has passed various legislations to save women from various forms of injustice and discrimination. Discrimination means भेदभाव। तो यह कहता है भाई जो भारतीय संसद है उसने बहुत सारे ऐसे कानून बनाए, ऐसे प्रस्ताव पारित किए जो वुमेन को इक्वल राइट्स देने के लिए लोगों को बाध्य करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे इक्वल रिम्यूनरेशन एक्ट 1961, यहाँ यह क्या कहता है, इक्वल रिम्यूनरेशन एक्ट यानी जो मतलब किसी भी काम के एवरेज में जो महिला को मिलता है वही सेम पुरुष को, जो पुरुष को मिलता है वही सेम महिला को मिलना चाहिए। Immoral traffic act 1956, medical termination of pregnancy act 1971, maternity benefit act 1961, commission of Sati act 1987। यहाँ सती का अर्थ क्या है कि एक समय ऐसा था भारतीय देश के अंदर महिलाओं के साथ में ऐसा व्यवहार किया जाता था, अगर पुरुष की अगर पुरुष की डेथ हो जाती थी तो उस महिला को उस पुरुष की चिता के साथ ही जलना पड़ता था, सती प्रथा। और एक बहुत बहुत ज़्यादा दर्दनाक मौत उस महिला को मिलती थी जिसका पति किसी न किसी कारण से मर जाता था। तो ये एक बहुत बड़ा मतलब दुष्प्रभाव था महिलाओं के प्रति, या बहुत बड़ी एक मतलब गलत नीति थी महिलाओं के प्रति। तो इसके एवज में कमीशन बना, commission of Sati act 1987। Prohibition of child marriage act, बच्चों का कम उम्र के अंदर ही शादी कर दी जाती थी तो उससे उसका जो स्वास्थ्य है वो ठीक नहीं रह पाता था। तो उसके एवज में क्या बना, चाइल्ड मैरिज एक्ट, भाई बच्चों की कम से कम ये उम्र निश्चित कर दी गई, भाई इस उम्र के बाद ही शादी हो। उसके बाद sexual harassment of women work place act 2013, 2013 के अंदर एक ऐसा एक्ट बना भाई महिलाओं को लिंग आधार पर उनके साथ में हरासमेंट ना की जाए। और उसके बाद Nirbhaya bill 2015, care and protection of women, यानी एक फिर ये एक्ट बना निर्भया बिल। तो ये हमारे क्या था भाई वुमेन को, महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार मिले, तो ये सारा इसलिए किया गया। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें हिस्ट्री, अगर हम हिस्ट्री की बात करें, जो महिलाएँ हैं भाई उनकी हिस्ट्री क्या रही है भारतीय समाज के अंदर, उनका इतिहास क्या रहा है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं it was 1848 when India got its first woman educator, यानी भारतीय समाज में, भारत के अंदर 1848 में एक ऐसी महिला आई जो फर्स्ट एडुकेटर बनी, और वो कौन थी, सावित्री बाई फुले। सावित्री बाई फुले यहाँ हम देख सकते हैं जो फर्स्ट एडुकेटर रही हैं। This year mark the rise of women, इस साल को क्या किया गया, मार्क कर लिया गया, भाई वुमेन भी अब पुरुषों के बराबर आगे बढ़ने का प्रयास कर रही हैं। The rise of women's empowerment in India and impact of this was, और इसका प्रभाव क्या पड़ा, अगर आपने देखा होगा किसी गाँव में, किसी गली में या किसी शहर में अगर कोई महिला कोई अच्छा काम कर जाती है, मान लो पढ़ाई से रिलेटेड है, कोई मान लो गेम से रिलेटेड है, तो उसको देख के 10 और खड़े हो जाते हैं, भाई हम भी आगे, इसने किया तो हम भी आगे। तो जैसे मान लो सावित्री बाई फुले ने किया, उसके बाद लगभग 100 साल बाद क्या हुआ, India accepted the leadership of women, यानी जो इंडिया है उसने एक्सेप्ट किया और उसके बाद जो भारत देश के अंदर प्रधानमंत्री के तौर पे बनी Indira Gandhi. Indira Gandhi was the first prime minister, यानी लेडी प्राइम मिनिस्टर फर्स्ट थी तो Indira Gandhi. It is said that sky is the limit, ये कहा जाता है भाई आकाश तक तो मतलब पहुंच नहीं सकते, एक लिमिट है। But the term women empowerment broke, लेकिन वुमेन की जो महिला सशक्तिकरण की बात है, महिला ने इस मिथक को भी तोड़ दिया, भाई आकाश की तो एक लिमिट है, वहां तक तो कोई जा नहीं सकता, तो महिला ने इसको भी तोड़ दिया। Thought and Kalpana Chawla became the first Indian women to travel in space. और यहाँ क्या आया, कल्पना चावला फर्स्ट ऐसी इंडियन वुमेन बनी जो स्पेस के अंदर भी पहुंच गई। In ancient women sati were forced. The first ever social network for women was created in ancient age and it was known as the Bhikkhuni Sangh. यानी एक जब महिलाओं के साथ में अत्याचार किया जा रहा था, महिलाओं को पुरुषों के साथ उनकी चिता के साथ में जला दिया जाता था, फिर एक संघ बना और वह संघ कौन सा था, भिक्खुनी संघ। और ये किसने किया, लॉर्ड बुद्धा। लॉर्ड बुद्धा ने, बुद्धा ने ये एक भिक्खुनी संघ बनाया सती प्रथा के खिलाफ। Due to injustice for many centuries women did not know what is freedom. बहुत सारी बातें तो क्या हुआ, नो what is freedom, महिलाओं को तो ये भी नहीं पता था भाई फ्रीडम क्या है, आजादी क्या है, लिबरेशन क्या है एंड इंडिपेंडेंस क्या है। आफ्टर वेरियस रिवोल्यूशंस, बहुत सारे ऐसे रिवोल्यूशन हुए and social reforms, women are now redefined by their strength, skill and their abilities. बहुत सारी ऐसी बातें आई कि वुमन ने अपने आप को समाज के अंदर स्थापित करके दिखाया, अपनी पावर को स्थापित करके दिखाया। अब यहां से देख सकते हैं हम भाई वुमन ने अपने आप को किस किस फील्ड के अंदर स्थापित किया। इन प्रेजेंट डेज पोजीशन, आज के भारत देश के अंदर या विश्व के अंदर महिलाओं की स्थिति क्या है। Today women is a pilot, आज वुमेन जहाज उड़ा रही है, पायलट के तौर पे काम कर रही है। ए टीचर, एक स्कूल को संभाल रही है, टीचर का काम कर रही है, बच्चों के लिए पढ़ाने का काम कर रही है। ए डॉक्टर, एक हॉस्पिटल के अंदर जो, अ, मरीज हैं उनको ठीक कर रही है, मतलब इस फील्ड के अंदर भी। An engineer, a politician, an artist, an author, A leader, a president and much more. और और भी पता नहीं कितनी सारी ऐसी जगह हैं जहां महिलाओं ने अपना परचम के झंडे गाड़ दिए हैं। She is a home maker, वो घर को संभालने वाली भी है, एक कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर और एक एडमिनिस्ट्रेटर भी है कंप्लीट, क्योंकि जो घर की स्थिति है, जो घर का सारा का सारा ढांचा है, वो एक महिला ही संभालती है। एक उसको सवेरे से लेकर शाम तक क्या क्या करना है, एक एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे वो काम कर रही है। It is the fruits of women struggle, ये उनका संघर्ष का ही परिणाम है, that we have got personalities like Oprah Winfrey, Oprah Winfrey, Mother Teresa, J K Rowling, Benazir Bhutto, Malala Yousafzai and Phoolan Devi. Moreover, women are journey the field of science and technology. और आज की जो स्थिति है वो साइंस और टेक्नोलॉजी के अंदर वुमेन बहुत काम कर रही है, बहुत मेहनत कर रही है। Women empowerment has now became an international agenda. Women empowerment की अगर बात करें, आज यह एक इंटरनेशनल तौर पे एक एजेंडे का काम कर रहा है, एक एजेंडा बन गया है। The government of India declared 2001 as the year of women empowerment. Bharat देश ने भी 2001 जो ईयर आया उसको क्या घोषित किया, Women Empowerment, स्वशक्ति इसको नाम दिया। The national policy for empowerment of women was passed in 2001 और 2001 के अंदर एक नेशनल पॉलिसी पास की गई जिसमें Women Empowerment का जिक्र किया गया। उसके बाद नेक्स्ट हमारा टॉपिक आ जाता है, पॉइंट आते हैं भाई जो Women Empowerment है इन कंटेम्प्रेरी इंडिया वो किस तरह से है। भाई वुमेन की स्थिति अगर मान लो कमजोर हुई है तो क्यों हुई है और कमजोर होने के पीछे रीजन क्या है, आइए इसको देख लेते हैं। मैन एक्सरसाइज मोर पावर, यहाँ अगर हम बात करें जो मैन है, जो आदमी है, वो ज़्यादा काम करता है, शरीर से शक्तिशाली है तो वो ज़्यादा काम करता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे वो खेत का काम करता है, ठीक है, तो अब वो तो मान लो खेत का काम कर रहा है और जो घर के अंदर लड़की पैदा होती है उसको पहले से ही बता देते हैं, पहले से ही कहना शुरू कर देते हैं ये तो दूसरे घर का धन है, इसको तो दूसरे घर में जाना है। अरे भाई जाना है, लेकिन साथ के साथ वो जिस घर के अंदर रह रही है उस घर के अंदर कम से कम उसका जो लालन पालन है, उसका जो पालन पोषण है वो तो सही तरीके से हो। अब वो घर का काम करती है और घर का काम करने पे पुरुष मान लो खेत का काम करता है तो खेत में खाना पक, बनाकर देने का काम कौन कर रहा है? वो महिला कर रही है। घर के अंदर घर के जितने भी काम है कौन कर रही है? वो महिला कर रही है। ये तो खेत में काम करके, मैन तो आदमी तो खेत में काम करके पैसा अगर लेके आएगा तो पैसा अपने पास रख रहा है, लेकिन वो महिला घर का काम करने के बाद भी आपसे कुछ नहीं मांग रही है। वो अगर आप, मैंने अभी बताया आपको, अगर मान लो एक आप कोई भी नौकरानी भी रखते हो तो नौकरानी अगर घर में रख रहे हो तो उसको भी तो आप पे कर रहे हो, तो यानी जो एक महिला है आप उसको काम को नकार नहीं सकते। घर के अंदर रहकर गृहिणी के रूप में वो काम कर रही है तो वो भी एक बहुत बड़ा काम है। उसके बाद non recognition of women, women को कोई पहचान ही नहीं दी जाती, उसके काम को कोई काम ही नहीं माना जाता। वो सवेरे से शाम तक घर के काम में लगी रहती है, लेकिन हम उसके काम को काम ही नहीं मानते। अगर हम कहीं पे जा रहे हैं, पुरुष कहीं पे जा रहे हैं, अपने काम को तो काम बता रहा है, लेकिन वो घर पे सारा काम कर रही है, उसके काम को हम काम ही नहीं बता रहे हैं। उसके बाद वुमेन आर डिस्क्रिमिनेटेड, भाई उनके साथ में भेदभाव किया जा रहा है, वुमेन के साथ में भेदभाव। अगर आपने मान लो देखो, कई बार आपने देखा होगा, अगर मजदूरी के लिए कहीं पे वुमेन गई है और कहीं पे मान लो मैन गया है, तो जो मैन है उसकी दिहाड़ी आपने कुछ और निश्चित कर रखी है और जो महिला की दिहाड़ी है वो कुछ और निश्चित कर रखी है। भाई ये, ये भेदभाव क्यों? अगर घर में दो बच्चे हैं, एक लड़का एक लड़की है, एक का तो आप प्राइवेट स्कूल के अंदर पढ़ा रहे हो, लड़की को सोच रहे हो भाई सरकारी स्कूल में चले जाएगी, वहां भी भेदभाव किया जा रहा है। खाने की अगर बात आए, भाई आपने बुआई के लिए कुछ और रखा है, गर्ल के लिए कुछ और रखा है, हर फील्ड के अंदर आप उसके साथ भेदभाव कर रहे हो, ऐसा क्यों? Women are considered as weaker sex, उसको एक कमजोर लिंग की तरह माना गया है। भाई लड़की है कमजोर है, अरे कमजोर है, वो आज पायलट है, वो आज टीचर है, वो आज स्पेस में पहुंच गई है, कमजोर कैसे है? लेकिन हमारी जो सोच है वो आज उसको कमजोर मान रही है। प्रॉब्लम इन सेक्स रेशो, अब ये देखो कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया आपके लिए। प्रॉब्लम इन सेक्स रेशो, यानी जो हमारा सेक्स रेशो है, भाई इतने लड़के और उसके पीछे इतनी लड़कियां, ये इंडिया के अंदर अगर आप देखें तो, अगर आप कुछ साल पहले देखें तो बहुत स्थिति दयनीय थी, लड़के ज्यादा और लड़कियां बहुत कम थी। लेकिन जैसे जैसे लोगों के अंदर जागरूकता आई, आज महिलाएं, आज लड़कियां हर फील्ड के अंदर काम कर रही हैं, तो जो सेक्स रेशो है ये भी बढ़ रहा है। अगर मैं बात करूं, अगर वर्ल्ड लेवल की बात की जाए तो वर्ल्ड लेवल पे 1018 प्लस 1000, यानी 1000 तो मेल और एक हजार, एक हजार अट्ठारह मेल और उसके पीछे 1000 फीमेल हैं। यानी जो मेल हैं वो 1018 और जो फीमेल हैं वो 1000। अगर मैं अपने इंडिया की बात करूं तो अपने इंडिया के अंदर 1068 मेल और उसके पीछे एक हज़ार फीमेल। और अगर मैं अपने हरियाणा की बात करूँ तो हरियाणा के अंदर स्थिति आज भी डाउन है। यहाँ पे एक हज़ार मेल हैं तो नौ सौ इकतालीस आज भी फीमेल हैं। यहाँ पे स्थिति आज भी हमारी ऐसी बनी हुई है। इंडिया के अंदर जो केरला है, केरला के अंदर सबसे ज़्यादा सेक्स रेशो मिलता है। वहाँ पे लड़कियों की मतलब अच्छी पोजीशन है और लड़कों की मतलब कम आती है। लेकिन अगर हम फील्ड में एजुकेशन की बात करें तो आज एजुकेशन के मामले में लड़कियों ने बहुत परचम गाड़े हैं, मेहनत की है, अपने मेहनत से वो आगे बढ़ी हैं। और जेंडर बेस्ड अबॉर्शन, आज हमारे देश के अंदर क्या स्थिति आई भाई, बच्चे का ये पता लगा लेना गर्भ के अंदर भाई वो लड़का है या लड़की है, और ये देख के अगर मान लो लगता है भाई लड़की है तो उसका अबॉर्शन करा देना। तो ये भी हमारे देश के अंदर एक बहुत बुरी स्थिति है। मतलब ये भी एक महिलाओं के प्रति आप अत्याचार कह सकते हो या एक मानसिकता कह सकते हो। उसके बाद वुमेन सफ़र मेल न्यूट्रिशन। मेल न्यूट्रिशन का मतलब होता है कुपोषण की शिकार। जो महिलाएं हैं वो कुपोषण का शिकार होती हैं क्योंकि गर्भावस्था के दौरान उनको उचित पोषण मतलब अच्छा संतुलित आहार मिलना चाहिए, लेकिन वो मिल नहीं पाता। तो क्या यहाँ पे क्या आ जाता है, मल न्यूट्रिशन, उसको कुपोषण का शिकार वो हो जाती हैं। प्रिवेलिंग डोवरी सिस्टम, आज अगर हम देखें जो भारतीय समाज है, लड़कों को अगर हम पढ़ा लेते हैं तो हम ये सोचते हैं भाई लड़का अगर पढ़ लिया तो उसके अच्छे घर के अंदर उसकी शादी करनी है। हम पहले से ही डिसाइड कर लेते हैं भाई लड़के की अगर शादी करनी है तो इतना हमने डोवरी लेना है, इतना हमने दहेज लेना है। लेकिन अगर यहाँ पे अगर जो अमीर हैं उनके लिए तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो गरीब हैं उनके लिए भी प्रॉब्लम कम है क्योंकि वो अपनी हैसियत के अकॉर्डिंग करेंगे। लेकिन जो मिडल समाज है, मिडल हमारी फैमिलीज हैं, वो क्या करती हैं, ऊपर वाले को देखती हैं, ऊपर वाले को देख के उसके अकॉर्डिंग खर्चा करती हैं। और यहाँ पे जो अब लड़की है उसको ये माना जाता है किसी घर के अंदर अगर मान लो लड़की पैदा होती है भाई ये तो दूसरे घर में जाना है, ठीक है, और फिर उसके बाद में जो डोवरी सिस्टम है यहाँ पे दहेज मांगा जाता है, और दहेज में अगर वो ना दे पाए तो यहाँ पे महिलाओं की जो स्थिति है और भी दयनीय हो जाती है। रिस्ट्रिक्टेड फॉर एजुकेशन, एजुकेशन से उनको वंचित किया जाता है। महिलाओं को अगर घर है, मान लो गर्ल है और घर के अंदर है तो उससे घर का काम कराया जाता है और पढ़ाई से संबंधित उसको आ, मतलब रेस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है। एम्प्लॉयर्स एटीट्यूड, जो बॉस होता है हमारा या जो भी हम आ, काम करते हैं किसी ऑफिस के अंदर, वहां पर भी उनके साथ में महिलाओं के साथ में भेदभाव करने की बात आ जाती है।
नेक्स्ट हमारा आ जाता है causes of low literacy among women in India. Women के मतलब जो लो लिटरेसी, भाई पढ़ी लिखी कम है तो क्यों है, इसके कारण क्या है? एक तो है लो एनरोलमेंट। लो एनरोलमेंट का मतलब मतलब होता है भाई जब बच्चे का क्लास में एडमिशन किया जाए तो वहां पर जो लड़कियों की संख्या है वो कम होती है, लो एनरोलमेंट होता है। जबकि जिस भी गली में या मोहल्ले में या गांव में या शहर में, मतलब हर बच्चे का, चाहे वो लड़का हो या लड़की को, शिक्षा का अधिकार सभी को है, तो एनरोलमेंट सभी का होना चाहिए। लेकिन लड़कियों के मामले में अगर बात करें, जो गरीब परिवार होते हैं वो लड़कियों को स्कूल में नहीं भेजते। उसके बाद higher drop out rate among girl. Higher drop out, drop out का मतलब होता है भाई एडमिशन तो ले लिया लेकिन किसी न किसी कारण फिर वो स्कूल को छोड़ के चले गए, और स्कूल को छोड़ना ये सबसे ज्यादा गर्ल के अंदर ही पाया जाता है। उसके बाद girl child as second mother, या सेकंड मदर का मतलब क्या होता है भाई जो गर्ल है, जो लड़की है किसी परिवार के अंदर, वो एक दूसरी माँ का रोल निभा रही है। कैसे? जैसे किसी भी बच्चे के मम्मी पापा अगर मान लो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं या वर्किंग में हैं, वो तो चले जाते हैं दिहाड़ी मजदूरी के लिए, और घर पे रह जाती है मान लो बड़ी बहन, तो बड़ी बहन छोटे भाइयों का लालन पालन करती है, वो उनको रखती है घर में, तो वो स्कूल से वंचित कर दी जाती है। उसके बाद bonded labour system, labour system ये भी वही है भाई, लेबर सिस्टम गरीब हैं, गरीब में दो आदमी काम करे, चार आदमी काम करे, तो परिवार ये सोचता है भाई जितने भी बच्चे भी हैं तो वो भी कर ले, तो उससे क्या आ जाता है, चाइल्ड लेबर वाली बात फिर आ जाती है। उसके बाद caste system as a barrier, हमारा जो देश है ये भी कास्टों में बटा हुआ है, जातियों में बटा हुआ है, और जातियों में बटा होना भी कहीं ना कहीं एक प्रभाव डालता है हमारी वुमेन के एजुकेशन के ऊपर। उसके बाद child labour practice, poor school environment for girls. हमारे देश के अंदर जो गर्ल्स को प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए वो प्रोटेक्शन नहीं मिल पाती, स्कूलों के अंदर जो इन्वायरमेंट मिलना चाहिए वो इन्वायरमेंट नहीं मिल पाता, तो ये भी कारण है एक माता पिता अपने लड़कियों को स्कूल में भेजना पसंद नहीं करते। उसके बाद female age at female age at marriage, marriage जब होती है लड़की की तो वो जल्दी कर दी जाती है, मतलब उसकी जो एज गवर्नमेंट ने डिसाइड की है, कुछ पेरेंट्स उससे पहले भी कर जाते हैं, तो ये भी एक कारण है भाई लड़की है भाई जल्दी शादी कर दो। उसके बाद पावर्टी, गरीबी भी एक मुख्य कारण है जो लड़कियां पढ़ नहीं पाती हैं। उसके बाद पुअर पॉलिटिकल will, मतलब जो हमारा जो देश है उसके अंदर जो पॉलिटिकल will है हमारी सिर्फ एक है, सत्ता मिले बाकी हमें कुछ ना करना पड़े। हम वोट मांगने के लिए तो घर घर चले जाते हैं, लेकिन जब डिसीजन की बात आती है, जब कुछ करने की बात आ जाती है, फिर हम पल्ला झाड़ देते हैं, भाई हमारे हाथ में कुछ नहीं है। भाई आप मान लो एमपी या एमएलए या कुछ भी बन जाते हो, तो बनने के बाद कम से कम हमारी जो वुमेन है या घर के अंदर जो लड़कियाँ हैं उनके लिए जो हम वादे करके चलते हैं, हम ये करेंगे हम वो करेंगे, तो कम से कम उनको निभाने का भी हमें काम करना चाहिए। तो पुअर पॉलिटिकल will. Next फिर हमारा आ जाता है रेमेडियल मेजर फॉर इम्प्रूवमेंट। हाँ जी, नेक्स्ट है हमारा देखो remedial measures for improving the literacy level of women in India. भाई जो इंडिया है, इस इंडिया के अंदर, भारत के अंदर हम कौन कौन से ऐसे टास्क, कौन कौन से ऐसे काम करें भाई जिससे जो वुमेन है उन उनकी जो स्थिति है वो सुधरे। तो उसके लिए हमें क्या करना, यूनिवर्सल एनरोलमेंट फॉर गर्ल्स, मतलब गर्ल्स के लिए सार्वभौमिक एक ऐसी स्थिति बनाना भाई सभी का एनरोलमेंट हो, किसी भी घर के अंदर कोई भी लड़की ऐसी ना रह पाए जो उनका एनरोलमेंट ना हो, स्कूल के अंदर उसका दाखिला ना हो। उसके बाद stop drop out among girls, girls के जो गर्ल्स के लिए जो ड्रॉप आउट की स्थिति आती है, भाई घर के अंदर कोई प्रॉब्लम है, चलो लड़कियों का स्कूल छुड़वा लो, तो ऐसी स्थिति ना आए, तो हमें ये भी ध्यान रखना है, stop drop out among girls. उसके बाद necessary poverty alleviation services be provided, हमें कुछ गवर्नमेंट को कुछ ऐसी स्थिति, कुछ ऐसी सर्विसेज अपनानी चाहिए जिससे जो पावर्टी लेवल है कम से कम वो कम होता चला जाए। उसके बाद child labour practice must be abolished, यानी जो चाइल्ड लेबर की बात आती है उसके ऊपर बंदिश कानूनी तौर पे मतलब सख्त की जानी चाहिए। उसके बाद mid day meal scheme, school के अंदर मिड डे मील की स्थिति, मिड डे मील की जो स्कीम है वो लागू करनी चाहिए, जैसे आज हमारे देश के अंदर हो रही है। उससे क्या हो रहा है कि भाई अगर माता पिता अपना काम पे चले जाते हैं तो कम से कम बच्चे स्कूल में जाके और स्कूल में पढ़ के और पढ़ते हुए जब दोपहर को मान लो उनका हाफ डे होता है या उनकी आधी छुट्टी होती है, तो उस दौरान रिसेस होती है, तो उस दौरान वो घर पे ना आके, क्योंकि घर पे तो पेरेंट्स है नहीं, पेरेंट्स तो कहीं बाहर गए हुए हैं काम करने के लिए, तो वो बच्चे स्कूल के अंदर ही खाना खा सकें। उसके बाद एजुकेशनल सपोर्टिव सर्विसेज, और कुछ ऐसी सर्विस हैं जो शिक्षा से संबंधित है, जैसे free text books, uniforms, bicycle, scholarships, bus pass. तो ऐसी कुछ सुविधाएं हैं जिनको प्रोवाइड करा के भी हम वुमेन की स्थिति को सुधार सकते हैं। अवेयरनेस प्रोग्राम, जागरूकता अभियान चलाए जाने चाहिए against dowry system, child marriage और कास्ट सिस्टम। मतलब इनके एवज में स्कूल है या एनजीओज हैं या गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं या कुछ भी हैं, तो ये अवेयरनेस प्रोग्राम चलाए जाने चाहिए जिससे डोवरी सिस्टम, चाइल्ड मैरिज और कास्ट सिस्टम समाज के अंदर ना पनपे। उसके बाद role of electronic and mass media, जो हमारी मास मीडिया है और जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक साधन है, हमारे मास मीडिया है जैसे समाचार पत्र है या कोई भी मीडिया है, न्यूज़ चैनल है, तो उनको भी लोगों को जागरूक करने का प्रयास करना चाहिए। वो भी ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी चीज़ें दिखाए ताकि जो गर्ल हैं या उनके पेरेंट्स हैं वो जागरूक हों। उसके बाद rich people come forward to provide free education. उसके बाद समाज के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी हैसियत से ज़्यादा मतलब पैसा कमाए हुए हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास में पैसे की कमी नहीं है, तो उनको कम से कम कुछ बच्चे ऐसे अडॉप्ट करने चाहिए जिनकी एजुकेशन की सुविधा के लिए वो करे। उसके बाद law enforcing machinery should be made really effective. और लास्ट आ जाता है government NGOs and public should work. और जो एनजीओज हैं या पब्लिक है उनको भी ऐसा काम करना चाहिए जिससे लड़कियों की जो एजुकेशन है उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे सोच सकें। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आ जाता है यहाँ पे recommendations of different recommendations of different commissions. हमारे कुछ ऐसे कमीशन हुए हैं जिन्होंने कुछ रिकमेंडेशन रखी हैं और वो कौन कौन सी हैं। अब जैसे मान लो मुदालियर आयोग हुआ, कोठारी आयोग हुआ, भगवत्सलम मान लो कमेटी बनी, या 1986 के अंदर हमारी नेशनल पॉलिसी आई, 1992 के अंदर नेशनल पॉलिसी आई, तो बहुत उन सबका मैंने यहाँ पे निचोड़ रखा है भाई उन कमेटियों ने, उन आयोगों ने गर्ल चाइल्ड के लिए या वुमन के लिए कौन कौन से सुझाव रखे हैं, रिकमेंडेशंस रखी हैं। Recommendations made by different commissions and committees on women education have helped in one way or the other to improve the plight of women. Increase in educational opportunities, educational guidance. तो क्या है भाई, एक तो ज़्यादा से ज़्यादा जो एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज हैं वो बढ़ाई जाएं, एजुकेशनल गाइडेंस है घर घर के अंदर जाके या समाज के लोगों को जागरूक किया जाए, उनको गाइड किया जाए। उसके बाद नेक्स्ट है जैसे को एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, ऐसे इंस्टीट्यूट, ऐसे स्कूल निर्धारित किए जाएं या बनाए जाएं या एस्टेब्लिश की जाए भाई जिसके अंदर को एजुकेशन की स्थिति हो, भाई जहां पे लड़का या लड़की दोनों बराबर के हक से पढ़ सके। इक्वल सैलरीज, अगर वुमेन काम कर रही है उसके लिए, अगर पुरुष काम कर रहा है उसके लिए इक्वल सैलरी की बात हो। क्लोजिंग द गैप, जो हमने बीच में खाई बना रखी है, जो गैप बना रखा है, इसको भरने का काम करना चाहिए। उसके बाद establishment of technical institutions, technical institute establish किए जाएं। ये रिकमेंडेशंस हैं डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे कमीशंस हुए हैं। प्रोविजन ऑफ स्कॉलरशिप, कोई बच्चा अगर मान लो अच्छा पढ़ रहा है तो उसके लिए हमें क्या करना है, प्रोविजन ऑफ स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप की सुविधाएं दी जानी चाहिए। Seminar on women education, women education के ऊपर सेमिनार, क्योंकि अगर सेमिनार होंगे तो जागरूकता होगी, जागरूकता होएगी तो हमारी जो एनरोलमेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी। उसके बाद educating the public in favour of women education, उन घरों को जरूर एजुकेट किया जाए, उन घरों को जरूर समझाया जाए, उनको जरूर जागरूक किया जाए जिन घर के अंदर बच्चियां हैं, बच्चियां स्कूल में नहीं जा रही होती हैं। No difference in curricula, curricula means हमारा जो करिकुलम है, जो पाठ्यक्रम है, उसके अंदर कोई डिफरेंस नहीं होना चाहिए, लड़का या लड़की सबके लिए बराबर करिकुलम होना चाहिए। वोकेशनल कोर्सेज होने चाहिए, पढ़ाई के बाद में कोई वो काम कर सके, जैसे कताई, बुनाई, कढ़ाई, इस तरह के कोई भी काम है, हस्तकला से संबंधित कोई भी काम है, वोकेशनल कोर्सेज होने चाहिए। Schools in area radio talks and audio visual aids, radio talk कराई जाए, ऑडियो विजुअल एड्स का यूज किया जाए, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके अंदर स्कूल के अंदर लोगों को जागरूक किया जा सकता है। वुमेन टीचर्स पोस्टिंग, ज़्यादा से ज़्यादा वुमेन जो टीचर्स हैं उनकी पोस्टिंग की जाए। अगर मैं बीएड की बात करूँ ना आपके लिए, बीएड के अंदर क्या होता है, आज की जो स्थिति है वो बीएड के अंदर 90% जो गर्ल्स हैं वो आगे बढ़ रही हैं। टीचिंग की जो फील्ड है, आज वुमेन ये सोच रही है भाई सबसे सिक्योर हमारे लिए ये है, और वाकई में है भी। वुमन आज टीचिंग के जो प्रोफेशन है इसके अंदर बहुत ज़्यादा आगे से आगे बढ़ रही हैं। Free education and compulsory education, education free हो और कंपलसरी हो, किसी के लिए भी मतलब ये नहीं होना चाहिए भाई चलो इसको छोड़ दो, इसको रहने दो, सबके लिए कंपलसरी होना चाहिए। Flexibility in school hours, double shift, school double shift में हो और फ्लेक्सिबिलिटी हो स्कूल आवर के अंदर, ये नहीं है भाई अगर एट टू टू है तो एट टू टू ही है, मतलब उसके अंदर फ्लेक्सिबल हो भाई। कोई बच्चा मान लो अगर, अ, मॉर्निंग में नहीं आ पा रहा है तो वो इवनिंग में आ सकता है, तो इस तरह से फ्लेक्सिबल मतलब होना चाहिए। तो ये था आप लोगों के लिए एक इम्पोर्टेंट टॉपिक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो और वीडियो को शेयर कर दिया करो। कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताया करो अगर कोई कमी रहती है। Thank you.